ओम्शन्ति आज सभी योग सीखने के लिए सुखी जीवन बनाने के लिए आपको तरह तरह से ज्ञान की गंगा की बरसाथ हो रहे है आप सभी से एक प्रश्न करते हैं कितनी सभा में जो सभी लोग बैठे हैं कितनी लोग जो परमात्मा का ये ग्यान अध्यात्मी क्यान साथ दिन का कोर्स कितने लोगों ने अभी तक नहीं किया वो हाथ खड़ा करें साथ दिन का कोर्स कितने लोगों ने अभी नहीं किया है हाथ खड़ा करेंगे जो पहली बार आए हैं भावा के घर में अभी कोर्स नहीं किया है उच्छा उच्छा हाथ खड़ा करेंगे लिखाई देगा अच्छा अभी तक कोर्स नहीं हुआ अच्छा अभी दो भाईयों का आड़ दसमात आए हैं तो जहां आपका नजदीक सेवा केंद्र हो ये कोर्स अवस कर लें क्यूंकि ये सत्त नारायन की कथा है भक्ती मार्ग में सुनते आए सत्त नारायन की कथा हर महीना लोग सुनते रहे लेकिन जो परमात्म ने हम सब को कथा सुनाई जो हमारी कथा है हम क्या कर रहे हैं वो जरूर सुनना है क्योंकि इसमें चार सीड़ियां है जो आपको चड़नी होंगी सबसे पहले आपको निश्चे होगा जब कथा सुनेंगे निश्चे होगा कि हम कौन है परमात्म कौन है इश्वर धर्ती पर कहते हैं भगवान ब्रामन के भेस में आए तो कब आये थे किस समय आये थे और क्यूं आये थे क्योंकि भगतों की जोलियां भर करके वो चले गए तो अभी कौन सा टाइम चला है भगतों की जोलियां भरने का भगत से बच्चे बनाते हैं वो इसलिए ये कथा सुनना बहुत आवश्यक है सत्त नारैन की कथा में आता है कि लीलावती और कलावती ये कथा किसको सुनाई गई थी लीलावती और कलावती को तो परमात्मा निज्व अध्यात्मिक रहिस बताए क्या बताया कि कुछ लीलाई करो कथा सुनने के बाद कुछ लीलाई करो कैसे करोगे लीलाई क्या करोगे तो कभी बाबा का भोग लगा रहे हैं आश्रम पर कभी ब्रह्मा भोजन का कारीक्रम कर रहे हैं जैसे आज किसी ने किया ब्रह्मा भोजन का कारीक्रम इससे कितनी ब्रामणों की दुआई उनके पास सिखटा होंगी ब्रह्मा भोजन लोग खाते हैं और दुआईं भी देते हैं साथ साथ तो कुछ लीलाई करो अपने जीवन में क्योंकि जब लीलाई करोगे तभी तो नाम बाला भगवान का होगा और आपका भी होगा और ग्यान सुन लिया कुछ लीलाई नहीं कर रहे बस रोच मुरली सुनके घर चले जाते हैं इश्वर से कोई मतलब नहीं है इश्वर की कारोबार से कोई मतलब नहीं है जिनको तो कहते हैं ये लगे बच्चे हैं ये सगे बच्चे हैं जो सपूत बच्चे होते हैं कुछ कपूत बच्चे होते हैं तो हमें सपूत बच्चा बनना है तो कुछ लिलाएं करनी पड़ेंगे दूसरा कलावती जो आता है कलावती का मतलब होता है कुछ कलाएं कृष्ण के अंदर कितनी कलाएं थी सोला कलाएं तो सोला कलाएं अपने जीवन में लाओ सबसे पहला जो कला भगवान ने सिखाई वो है जीवन जीने की कला और जिसको जीवन जीना आ गया वो चार सीड़ियां चड़ जाता है इस ग्यान मार्ग में तो सबसे पहली सीड़ी है निश्चें इश्वर पे निश्चें हो गया विश्वास हो गया एक बल एक भरोसा पर मात्मा से अपना पूरा संबंद जोड लिया बस जो वो कहे वही हमें करना है ऐसा निश्चें बैठा तो निश्चें के आधार पे दूसरी सीड़ी होती है सरलता आप कितना भी टाइट नेचर है आपका आप बहुत गुस्से वाले थे अज्ञानकाल में बहुत तेज तराड थे लेकिन अभी क्या बनना है बाबो को क्या पसंद है सरलता सरल बन जाओ और जब सरलता जीवन में आ जाती है तो आज्याकारी या पाटोमेटिक बन जाते है सरल लोग आज्याकारी ही होते है तीसरी सीड़ी है समर्पन में प्रेम में आप समर्पित हो गए बुद्धी को आपने समर्पित कर दिया कहते हैं प्रेम गली अतिसाकरी तामे दो ना समाए प्रेम की गली बहुत सकरी है आत्मा परमात्मा के बीच में अगर तीसरा कोई आ गया तो परमात्मा खिसक जाएगा चला जाएगा इसलिए हमारे बीच में परमात्मा के बीच में उस प्रेम के आत्मा उस प्रेम में ही इश्वर के प्रेम में डूब जाए चोथी सीड़ी है समाधी परमात्मा के प्रेम में आप मगन हो जाए क्योंकि इश्वर हमको कहां ले जाना चाहते है कहां की तैयारी सभी कर रहे है स्वर्ग जाने के तो जब स्वर्ग जाने की तैयारी कर रहे है और भगवान ने कहा है कि अगर तुम वाइदा करो तो मैं तुमको बहुत अच्छी दुनिया में ले चलता हूँ अच्छी दुनिया में मैंने तुमको भेजा था आज तुम कहा हो तो बाबा को हमेशा बोलो बाबा हम मौज में हैं खुश हैं अच्छे हैं सब के लिए शुप कामना शुप भावना रखो और ऐसी दुनिया की तैयारी करो जहां बाबा हमें ले जाने के लिए आए हैं तो उसी पर आपको एगीज सुनाएंगे क्योंकि भगवान से जो वाइदा करते हैं उस वाइदे को निभाते भी हैं तुम अगर साथ रहेने का वादा करो मैं तुम्हे सुल्क के सुख लुटाता रहूं तुम अगर साथ रहेने का वादा करो मैं तुम्हे सुल्क के सुख लुटाता रहूं तुम अगर मेरी स्रीमत को धारने करो मैं विकारों से तुमको छुडाता रहूं मैं सत्युग के सुख में था भेजा तुम्हे राज सिंगा संपर था बिठाया तुम्हे दुमों सिर्पाज तुम्हे कहा खो दिये ऐसा मोहताज किस ने बनाया तुम्हे तुम अगर ग्यान मूरेली को धारने करो मैं विकारों से तुमको छुडाता रहूं तुम अगर साथ रहेने का बादा करो मैं तुम्हे सर्ग लुटाता रहूं तुमने भक्ती में हर दम तलाशा मुझे फिर भी मुझे को कही तुमने पाया नहीं मैंने आकर स्वयम अपना परिचे दिया साथ बच्चों का भी मैंने छोडा नहीं तुम अगर मम्ह बाबा को फालो करो मैं फरीस्तों की मैं हे फिल सजाता रहूं तुम अगर साथ रहने का बादा करो मैं तुम्हे सर्ग के सुख लुटाता रहूं अब तु संगम सुहाना समया गया बाब लेने वहां से यहां गया अब तु वापस शने का समया गया तुम अगर मेरे गीतों को गाते रहो मैं तुम्हे ग्याने रतनों से सजाता रहूं तुम अगर साथ रहने का बादा करो मैं तुम्हे सर्ग के सुख लुटाता रहूं तुम अगर मेरी स्रीमत को धारण करो मैं विकारों से तुमको छुडाता रहूं मैं विकारों से तुमको छुडाता रहूं ओम संते ओम संते